पूरे प्रदेश में हर पेट्रोल पंप पर आपको ऐसी ही भीड़ देखने को मिल जाएगी, क्योंकि एक अफवाह फैल गई है कि ट्रक और बस ड्राइवर्स की हड़ताल की वजह से ट्रांसपोर्टेशन पे काफ़ी ज़्यादा बुरा असर पड़ रहा है। पेट्रोल पेट्रोल पंप तक नहीं पहुंच पा रहा है और हमारे साथ कुछ ऐसे कस्टमर्स जुड़े हुए हैं जिनका कहना है कि इन्हें पेट्रोल मिला ही नहीं। आपका नाम क्या है?
सौरभ नाम है।
तो क्या पेट्रोल मिला ही नहीं, क्या हो गया?
पेट्रोल अभी इतनी भीड़ है, जब मिला नहीं, बाइक पीछे खड़ी है, अब अगर नंबर आएगा तो देखते हैं। फिर हड़ताल क्यों है ये नहीं पता है।
अच्छा, आपको भी कहीं से खबर मिली कि पेट्रोल पंप पर पेट्रोल खत्म होने वाला है इसलिए आप भराने पेट्रोल चले आए, या फिर वो आम तौर पर पेट्रोल खत्म होने पे जैसे?
भराते वैसे ही है, ऐसे कुछ ऐसा कुछ नहीं था। तो यहाँ पे देखे, यहाँ पे लोग पता कहते कि हड़ताल हड़ताल होने वाली है।
तो मतलब किसकी हड़ताल होनी है, किसकी हड़ताल चल रही, कुछ नहीं आप भी यहाँ पेट्रोल भराने आए थे तो पेट्रोल मिला कि नहीं मिला?
ये नहीं पता, ये ये नहीं पता है।
नहीं अभी तो सुबह से गाड़ी खड़ी है, लाइन में लगे हैं, लेकिन अभी तक नहीं मिल रहा है।
कितनी देर हो गई यहाँ पर इस तरह भीड़ इकट्ठी हुई?
दो घंटा हमको हो गया यहाँ खड़े।
और पेट्रोल मिल ही नहीं रहा है। टंकी फुल कराने आए हैं कि बस जितना भरवाता?
नहीं नहीं डेली के हिसाब से सौ रुपये का तेल भराना था हमको, सौ रुपये दिए हैं।
अच्छा, जो अफवाह फैल रही है कि हड़ताल चल रही है, पेट्रोल खत्म हो जाएगा, उस चक्कर में आए हैं कि ऐसे आमतौर?
नहीं नहीं उसके चक्कर में नहीं है, नहीं कोई गारंटी नहीं है कि मिल जाए।
और पेट्रोल कब तक मिलेगा, कोई आसरा? यहाँ पर भीड़ कितनी ज़्यादा है, हम अपने कैमरा पर्सन से चाहेंगे कि वो एक बार लोगों को दिखाएं कि किस कदर यहाँ पर हौच-पौच मची हुई है। लोग बस किसी भी तरह अपनी गाड़ी में पेट्रोल भराना चाह रहे हैं और ये सारी इस पूरी हौच-पौच की वजह बना है केंद्र सरकार का लाया हुआ नया कानून, जो कि हिट एंड रन के लिए है। बस और ट्रक ड्राइवर्स का कहना है कि पहले जो सज़ा थी उसमें कई गुना ज़्यादा बढ़ोतरी कर दी गई है, उनकी सैलरी कम होती है और 10 साल की जेल और 7 लाख रुपए जुर्माना भरना उनके ऊपर काफ़ी बुरा असर डालेगा। ना सिर्फ पेट्रोल पंप बल्कि बताया जा रहा है कि सब्जियों के दाम भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाले हैं। हम आगे पेट्रोल पंप के मैनेजर से भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर यहाँ पर कितना पेट्रोल बचा हुआ है, क्या हाल है और कब तक ऐसे हालात देखने को मिलने वाले हैं। जिस पेट्रोल पंप पर हम मौजूद हैं ये पॉलिटेक्निक चौराहे का पेट्रोल पंप है और इसके मैनेजर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जिनसे हम ये जानना चाहेंगे कि आखिर सुबह से लगभग कितने कस्टमर्स यहाँ पे आ चुके हैं पेट्रोल भराने
कम से कम साढ़े छः हज़ार कस्टमर आ चुके हैं, चार हज़ार टू व्हीलर के और ढाई हज़ार आ चुके हैं फोर व्हीलर के।
और कितना पेट्रोल बचा होगा लगभग टंकी में?
अब हमारे पास स्टॉक में केवल मात्र चार हज़ार लीटर है पेट्रोल।
अच्छा, पहले किस हिसाब से, मतलब कितने दिनों का स्टॉक था और ये अचानक इस तरीके से भीड़ से?
हमारा जो स्टॉक होता है दो दिन का हम लोग मेंटेन करके रखते हैं। अब आज की डेट में एक्स्ट्रा प्रीमियम और पेट्रोल लगभग दोनों ख़त्म हो रहे हैं, डीजल भी ड्राई होने की पोजीशन पे है।
तो ये इन लोगों का कुछ कहना है कि ये अचानक यहाँ ऐसे कैसे उमड़ा है? क्या ऐसे भी कस्टमर्स हैं, आपको ऐसा चीज़ देखने को मिल रहा है कि जो लोग कभी 1 लीटर 2 लीटर पेट्रोल भरवाते थे वो टंकी फुल कर?
जी हाँ जी हाँ जी हाँ, पचास रुपए का लेने वाले पेट्रोल जो है वो आज की डेट में पाँच सौ का भरा रहे हैं। वो लोगों के दिमाग में एक थिंकिंग आ चुकी है कि आगे के लिए हम क्या करेंगे, वो रख रहे हैं, स्टोर कर रहे हैं।
तो ये कब तक हालात ऐसे देखने को मिलने वाले, कोई अंदाजा?
उम्मीद है कि शायद स्ट्राइक कल शाम को ख़त्म हो जाएगी ड्राइवर्स की।
अच्छा, कल स्ट्राइक शुरू हुई थी और आज दूसरा दिन है स्ट्राइक का, तो क्या यहाँ पर पेट्रोल
हाँ, दूसरा है, कल तीसरा दिन होगा, कल कल स्ट्राइक ख़त्म हो जाएगी और परसों हो सकता है नॉर्मल हो जाए पोजीशन।
तो पेट्रोल आने जाने में दिक्कत हो रही है यहाँ पर, कैसे आप पेट्रोल रिफिलिंग कैसे होगी, कुछ अंदाजा ड्राइवर्स से बात हुई हो?
अभी अभी जब पेट्रोल आ ही नहीं रहा, टैंक लारी आ ही नहीं रही है, तो अभी हम कुछ बता ही नहीं सकते इस मामले में।
मतलब कोई उम्मीद नहीं है कि कब तक ऐसे हालात देखना।
अभी ऐसा कुछ नहीं बोल सकते हैं। हम लोगों को बताया गया है एक दो तीन तारीख की स्ट्राइक है, उसमें चार तारीख को स्ट्राइक खुलेगी, ड्राइवर्स अपनी ड्यूटी पे आएंगे। जब ड्राइवर्स अपनी ड्यूटी पे आएंगे तब वो टैंक लारी लेकर के आएंगे। और ये पॉसिबल नहीं है कि दोपहर एक बजे से पहले चार तारीख को ला सकें यहाँ पर, तो चार तारीख के बाद ही पोजीशन नॉर्मल होगी, वो भी शाम को पाँच बजे के बाद,
अच्छा, एक आखिरी सवाल मेरा ये कि जिस हिसाब से भीड़ बढ़ती जा रही है कॉन्टिन्यूसली, तो कितने घंटे में लग रहा है आपको कि पेट्रोल खत्म भी हो सकता है?
शायद चार बजे तक की हम लोग चला पाएंगे।
इतनी ज़्यादा यहाँ भीड़ हो चुकी है कि ये पेट्रोल पंप बहुत ज़्यादा चलता है, क्योंकि ये बिल्कुल चौराहे पर ही है। दूर दूर से भी आने वाले लोग लगभग यहाँ पर स्टॉपेज लेते ही हैं। और यहाँ के मैनेजर का कहना है कि शायद आज मंगलवार की शाम चार बजे तक यहाँ पेट्रोल खत्म हो जाए। कुछ नहीं पता है कि ड्राइवर्स कब यहाँ वापस पेट्रोल ला पाएंगे और ये हालात कब तक बने रहेंगे। कैमरा पर्सन आशीष के साथ मैं किरण, Newstrack Lucknow.